हेलो दोस्तो वेल्कम टू माई यूटूब चैनल आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में हार्थिक स्वागते में अभिनंदन है आई होप आप सब अच्छे होंगे तो आज का हमारा टॉपिक होगा जो इत्यास की मेहत्प्रमु गटना है उसके उपर आज का हमारा टॉपिक होगा इसापूर या ECB में जो भी गटना हुई थी हमारे इत्यास में उसके बारे मेहत्पूर टॉपिक होगा जो एक ना एक नमर का एक कही ना कहीं किसी भी एक्जाम में पूछ लिए जाता है आज का हमारा motivation code होगा बुरे हालात हुए तो क्या हुआ हम भी अपनी जित पर अड़े हैं सपने बड़े हुए तो क्या हुआ हम भी सपनों के पीछे हाथ धोकर पड़े हैं बुरे हालात हुआ तो क्या हुआ, हम भी अपनी जित पर अड़े हैं, सपने बड़े हुए तो क्या हुआ, हम भी सपनों के पीछे हाथ दोकर पड़े हैं, यानि हालातों को देखकर कभी मत रोगे, अपना डेली प्रैक्टिस करती रिजिए और अपनी जित पर अड़े रहे, एक न एक दिन सफलता जरूर मिल जाएगी तो अपने टॉपिक पर चलते हैं समय न गवाते हुए इत्यास की प्रमो गटनाएं गटनाएं एंड इस्वी पूर्व या इस्वी भारत में आर्रेयों का आगमन 1520 पूर्व महावीर का जनम 540 इस्वी पूर्व गोतम बुद्ध का जनम 563 इस्वी पूर्व गोतम बुद्ध का महापली निर्वाण 423 इस्वी पूर्व सिकंदर का भारत पर आक्रमण 326 से 325 इस्वी पूर्व असोग द्वारक कलिंग पर विजय 261 इस्वी पूर्व बिक्रम संबत का आरम 58 इसवी पूर। सक संबत का आरम 78 इसवी पूर। हिजरी संबत का आरम 622 इसवी पूर। फाहियान की भारत यात्रा 405 से 11 इसवी हर्सवर्दन का सासनकाल 606 से 647 इसवी हैंसाउं की भारत यात्रा 630 इसवी सोमनात मंदिर पर आक्रमट 1025 इसवी तराइन का प्रिथम युद 1191 इसवी तराइन का दूतिय युद 1192 इसवी गुलाम बंस की इस्तापना 1206 इसवी बासको डिगामा का भारत आगमन 1498 इसवी पानी पत का प्रिथम युद 1526 इसवी पानी पत का दूतिय युद 1556 इसवी यही पानी पत का तीसरा युद 1761 इसवी अकवर का राजरोहन 1556 यानि अकवर का राजरोहन जो हुआ था पंद्द्दसस छप्पन इसवी मह हुआ था हल्दी घाटी कायुद 1556 इसवी दीन ए इलाही धर्म की स्थापन 1582 इस वी पलासी कायुद 1757 इसवी भक्षर कायुद 1764 इसवी बंगाल में इस्ताई बंदोवस्थ 1793 आश्वी बंगाल में प्रिथम विभाजन 1905 आश्वी मुस्लिम लीग की स्तापना 1906 आश्वी मारले मिन्टो सुदार 1909 आश्वी प्रिथम विश्युद 1914-1918 इस्वी, दुतिय विश्युद 1949-1945 इस्वी, अजहयो गांदोलन 1922-22 इस्वी, सैमन कमिशन का आगमन 1928 इस्वी, दांडी मार्च नमक सत्यागरे 1930 इस्वी, गांदी इर्विन समझोता 1931 इस्वी, कैविट मिशन का आगमन 1946 इस्वी, मात्मा गांदी की हत्या 1948 इस्वी, चीन का भारत पर आकमन 1962 इस्वी, भारत पाक युद 1965 इस्वी, तासकन समझोता 1966 इस्वी, ताली कोटा का युद्ध 1565 इस्वी, प्रतम आंगल मैसूर युद्ध शत्त्रेसो सट्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष 1999 यानि कारगेल युद 1999 फिर्थां गोल में सम्मेलन 1931 तृतिय गोल में सम्मेलन 1932 ग्रिप्स मिशन का आयोजन 1932 चीनी क्रांती 1911 इस वि नेक्स्ट हमारा फ्रांसीसी क्रांती फ्रांसीसी क्रांती है 1789 इस वि फ्रांसीसी क्रांती 1789 इस वि रूसी क्रांती है 1917 इस वि तो यह आज का हमार टॉपिक है कहीं ना कहीं एक ना एक ना एक कॉस्टन जरूर पूछ ले जाता है इसमें से तो इसका रिविजन करते हैं अभ भारत में आर्वियों का आगमन 1520 पूर। महावीर का जनम 540 पूर। गौतम बुद्ध का जम 563 पूर। गौतम बुद्ध का महापली निर्माण 483 पूर। सिकंदर का भारत पर आकमन 326-325 पूर। असोग द्वारा कलिंग पर बिजये 261 पूर। विक्रम संबत का आरम 58 पूर। सक संबत का आरम 78 पूर। भारत यात्र 630 पूर। हैंसों की भारत यात्र 630 पूर। स्वामनात मंदिर पर आकमन 125 पूर। तरायन का पृतम युद्ध 1191 पूर। तरायन का दुत्य युद्ध 1192 पूर। गुलाम बंस की स्तापना 1206 पूर। बासको डिगामा का भारत आकमन 1498 पूर। पानी पत का पृतम युद्ध 1526 पूर। पानी पत का दुत्य युद्ध 1556 पूर। अकबर का राजय रोहन 1556, नेक्स्ट एमारा हल्दी घाटी का युद्ध, 1560, दीन इलाही धर्म की इस्तापना 1522, प्लासी का युद्ध 1757, बक्सर का युद्ध 1764, बंगाल में इस्ताई बंदवर 1793, बंगाल में प्रतम बिवाजन 1905 इस्वी, नेक्स्ट एमारा, मुस्लिम लीग की इस्तापना 1906 इस्वी, मारले मिंटो सुधार 1909 इस्वी, प्रतम बिश्विद 1914-1918 इस्वी, दुत्य बिश्विद 1949-1945 इस्वी, असहयो गांदुलन 1920-1922 इस्वी, साइमन कमीशन का आगमन 1928-1948 इस्वी, दांडी मार्च नमक सत्यागरे 1930 इस्वी, गांदी इर्विन समझोता 1931 इस्वी, कैविनिट मिशन का आगमन 1946-1946 इस्वी, मातमा गांदी की हत्या 1948 इस्वी, चीन का भारत पर आकमण 1962-1962, भारत पाक युद्ध यानि भारत पाकिस्तान युद 15-1965 इस्वी, तासकंद समझोता 1966 इस्वी, ताली कोटा का युद्ध 1565 इस्वी, पिर्थम आंगल मैसूर युद्ध 1766-799 इस्वी, दुतिय आंगल मैसूर युद्ध 1780-84 इस्वी, तिरतिय आंगल मैसूर युद्ध 1792-92 इस्वी, सत्वरत आंगल मैसूर युद 1799 इस्वी, कारगेल युद्ध 1999 पिर्थम गोलमेश सम्मिलन 1932 तिर्थिय गोलमेश सम्मिलन 1932 खिरिप्स मिशन कागमन 1942 चीनी क्रांती 1911 फ्रांसीसी क्रांती 1789 रूशी क्रांती तो यह है आज का हमारा टॉपिक आई होप आपको अच्छा लगा होगा आपको हमारा टॉपिक अच्छा लगा है तो लाइक करें शेयर करें ज्यादा से ज्यादा कमेंट करके बताएं अपना फीडिवेक जरूर दें और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लाए बेल आइकन पर क्लिक कर लाए जिससे के हमारी वीडियो आए तो तुरंत नोटिफिकरेशन मिल सके